हाँ जी, गुड इवनिंग। तो आज क्या लेकर आ रहा है? आज बस ये है कि फेडाई का जो रूल है और उसमें कुछ चेंजेस हुआ है। OAUTOMATIC CANCELLATION की बात कर रहा हूँ, आपको पता भी होगा और बच्चे बड़े परेशान हैं कि सर क्या हो गया, कितना चेंजेस। कुछ नहीं है भाई, कुछ नहीं है चेंजेस। और विश्वास मेरी बात मानो, अगर आप ये जो अपडेट जो हुआ ना रूल्स और जो क्वेश्चन है आईसीएआई से मुझे मतलब है, मुझे नहीं मतलब कि यार एक्चुअल में क्या हुआ, एक्चुअल से मुझे मतलब नहीं। तो अगर आपको नहीं भी पता है ना रूल में क्या चेंज हुआ और आप क्वेश्चन बनाते तो भी वो सही बन जाएगा। तो बिल्कुल चिंता ना करें कि यार क्या क्या हो गया, बहुत ज़्यादा चेंजेस हो गया, कुछ नहीं हुआ। मैं आपको बता रहा हूँ आईसीएआई के का जो मटेरियल है ना उसी को मैं बेस लेकर बिल्कुल है, मानता हूँ कि चेंजेस है, पर उस चेंजेस की वजह से बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। ये है OAUTOMATIC CANCELLATION। सब मैं ओल्ड और न्यू सबका कंपैरिजन यहाँ आपके साथ सामने है। ये OAUTOMATIC CANCELLATION का ओल्ड आईसीएआई का मटेरियल है और ये है न्यू, ठीक है। पहले रूल कौन सा चलता था फडाई का? रूल 8, और जो ड्यू डेट है, जैसे ये कॉन्ट्रैक्ट है, ये है मैच्योरिटी डेट, ड्यू डेट, इसके अगर कस्टमर ने यहाँ कैंसिल नहीं करवाया तो कम से कम हम कब तक इंतजार करते थे? 15 दिन, और 15 दिन बाद OAUTOMATIC CANCELLATION हो जाता था। एक क्वेश्चन, फेमस क्वेश्चन है 10 जून और 20 जून वाला, मैं करवाऊंगा वो क्वेश्चन। यहाँ 10 जून रहता था और फिर हम 20 जून तक, आ, फिर हम 15 दिन तक वेट करते थे, पर 20 जून को ही कस्टमर आता था और एक्सटेंशन करवा देता था, ये कुछ था। यहाँ OAUTOMATIC CANCELLATION नहीं होता था। अब सर जी वो जो 15 दिन है उसके जगह अब उन्होंने रूल 6 लाया और यहाँ 3 वर्किंग डेज लिख दिया, ठीक है। विद इन 3 डेज आप बिल्कुल बहुत कॉन्सेप्ट में जाके जाओगे तो, पर मैं उस मैटर पे अभी बात नहीं करूँगा। इट मीन्स अब इनका ये कहना है कि साहब अब हम 10 जून है ना, तो कब तक वेट करेगा बैंक? 15 दिन नहीं, 3 दिन, मतलब 13 जून तक अगर कस्टमर आ गया, 13 जून या उससे 12 जून को आ गया तो सारे रेट्स 12 जून वाले एप्लीकेबल हो गए। पर अगर वो 13 जून को आया तो 13 जून वाले, पर अगर 14 जून को आया तो 14 जून को आने का कोई सेंस नहीं रह जाएगा, 13 जून को सारे रेट्स एप्लीकेबल हो जाएंगे। 13, 3 दिन बाद OAUTOMATIC CANCELLATION हो जाएगा और कुछ नहीं है सर। तो आप बाकी सारे शब्द जो लिखे हैं, ओल्ड स्टडी मटेरियल न्यू, सारे शब्द एक जैसे, कहीं कोई अंतर नहीं है।
ठीक है सर, अब मैं आपको बता रहा हूँ क्या आया, उसकी वजह से क्वेश्चंस जो बनाया गया उसमें क्या अंतर आया। ये कौन सा है ओल्ड स्टडी मटेरियल और ये कौन सा है न्यू स्टडी। बिल्कुल ध्यान से देखना बेटे हुआ क्या है। ये वाला क्वेश्चन हमारा किया हुआ है, बहुत अच्छे से किया हुआ है, मेरा यूट्यूब में भी डला हुआ है ये वाला क्वेश्चन। पहले क्या होता था तो 10 अप्रैल था और क्या था 10 जून, बिल्कुल शॉर्टकट में निपटाऊंगा। 10 जून का कॉन्ट्रैक्ट था, बैंक ने कवर कर रखा था और 10 जून थी ड्यू डेट, पर जो कस्टमर आया वो 10 जून से 15 दिन तक हम वेट करते हैं, पर कस्टमर बीच में ही आ गया, 20 जून को आ गया। तो ये ऑटोमेटिक कैंसिलेशन नहीं था, लेकिन सारे रेट्स हम कहाँ वाले ले लेते थे, 20 जून वाले ले लेते थे। इसमें भी अगर वो 30 जून को आता तो फिर बीच में ही उसका ऑटोमेटिक कैंसिलेशन हो जाता 25 तारीख के आसपास। यही कुछ था और ये कुछ निकालना था, मैं बहुत ज़्यादा बात नहीं करूँगा। अब इसको चेंज किया गया और चेंज करके ये दिया। क्या डेट चेंज करना ही था? यस, 13 जून का रेट दिया है, 13 जून का रेट दिया। रेट्स में कोई गलती, रेट्स जो 20 जून वाले हैं वो 13 जून एज it is rates रख दिए, बाकी और कोई चेंज नहीं। ओके सर, सर तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये रेट कौन से है, स्पॉट। ये रेट जो दिख रहा है ये रेट कब का है सर? ये जून का है। कौन सी डेट का? 10 जून का। तो सर ये रेट 10 जून का नहीं बेटे, जून, जून में जो हमारे लिए रेलिवेंट है, मतलब सर ये रेट कब का हो जाएगा? ये 13 जून का रेट हो जाएगा। बात समझने की खास ये बारीक चीज़ें ना मैं आपको इस क्वेश्चन के साथ में समझा चुका हूँ। खैर अभी मैं वापस को मैं बस इतना बताने के लिए आया हूँ कि क्या चेंजेस है। पिछला क्वेश्चन, पिछला क्वेश्चन मतलब पहले ये था, यही question number 9, study material check करना, और यही भी क्वेश्चन नंबर 9 है। अंतर क्या आया? जहां 20 जून लिखा हुआ था उसकी जगह इन्होंने 13 जून लिख दिया। ठीक है भाई, क्योंकि तीस, ती, तेरह जून के बाद तो कोई मतलब ही नहीं है कस्टमर के आने का, 13 जून को ऑटोमेटिक कैंसिलेशन हो जाता। कस्टमर आए तो और उसको अगर डेट बढ़ाना है तो भैया नया कॉन्ट्रैक्ट ले लो, बस बात खत्म। ठीक है सर, इसके बाद क्या है, उसके बाद सारे शब्द वही हैं। अब जो कस्टमर आया साहब वो कब आया? वो इम्पोर्टर 14 जून को आया। तो 14 जून को एक्सटेंशन करने आया कि भाई 10 अगस्त कर दीजिए डेट, कोई मतलब नहीं है, फोर्ट हम कर देंगे, 10 अगस्त का फॉरवर्ड डेट दे देंगे, हालांकि यहाँ 14 जून का रेट्स नहीं दिया, तो आप 10 अगस्त का रेट कैसे निकाल दो। पर क्वेश्चन जिस तरह से फ्रेम है, हम 13 जून, हम ये मान के चलेंगे कि कस्टमर भाई 13 जून को ही आके ऑटोमेटिक कैंसिलेशन होगा, एक्सटेंशन होना है तो भाई उसके लिए तो 14 जून का रेट चाहिए ना।
तो क्वेश्चन बनाने में अभी पूरी तरह से फ्रेम नहीं किया गया, बहुत अच्छी तरह से उन्होंने जल्दी से उठाकर डाल दिया सेम क्वेश्चन। इससे फ़र्क क्या पड़ा? फ़र्क कुछ नहीं पड़ा। मैं आपसे बस यही बोल रहा हूँ कि अगर मान लो हमको नए रूल्स नहीं पता होते, ठीक है, और हमें ये वाला क्वेश्चन आ जाता तो हम क्या करते? हम कुछ नहीं करते, हम इसी को बेस लेते, बस परेशान यहाँ 14 जून को देखकर हो जाते। फिर हम सोचते शायद मिसप्रिंट हो गया होगा यार, इंपोर्टर ने 13 जून को लिखा, हम ऐसा सोच लेते। अगर ऐसा सोचते तो भी सही हो जाता ना साहब। It means क्या क्या मांगा है, कैंसिलेशन रेट, कैंसिलेशन रेट चाहे आप ये लो चाहे ये लो, आंसर एक ही आएगा, क्योंकि जो 20 जून को कैंसिल हो रहा था यहाँ, यहाँ 13 जून को कैंसिल, डेट रेट्स तो एक ही दिया है ना भाई। हाँ, अगर कस्टमर 12 तारीख को आ जाता तो फिर 12 जून के रेट ले लेते। अगर कस्टमर 14 जून को आता है तो क्यों आए, 13 जून पे ही काम खत्म कर देते। और 14 जून के सर रेट भी नहीं दिया है। आप क्या कर लेते इस क्वेश्चन में? आप ऐसे ही करते, मैं आपको लिख कर दे रहा हूं, आप यही काम करते जो यहाँ काम कर रहा है वही काम आप यहाँ भी करते। मैं ज़्यादा कॉन्सेप्ट में नहीं जा रहा हूँ क्योंकि टाइम आपके पास कम है। कैंसलेशन रेट अगर देखा जाए, आंसर, आंसर की बात, ये देखो बेटे, ये है हमारा ओल्ड स्टडी मटेरियल और ये है न्यू। कैंसलेशन रेट 20 जून के रेट ले लो चाहे 13 जून के रेट, दोनों एक जैसे ही होने, ठीक है सर। उसके अलावा अमाउंट पेबल, सर ये क्या होता है, ये क्या होता है मैं नहीं समझाऊंगा, मैं समझा चुका हूँ ऑलरेडी। क्या ये एक जैसे है? हाँ sir. Swap loss, swap loss भी एक जैसा ही होगा, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो सर अंतर कहाँ आएगा? अंतर अगर आपको रूल्स नहीं भी पता होता, नया रूल 6, तो भी आप, सच्चाई यह है कि यहाँ 3 दिन का ही ब्याज निकालते, और यहाँ तो 10 दिन का, 10 जून से 20 जून, 10 दिन का इंटरेस्ट। अंतर बस एक ही जगह आया है पूरे क्वेश्चन में, यहाँ 320 रुपये इंटरेस्ट लिया और यहाँ सिर्फ 3 दिन का लिया। और अगर आपको न्यू रूल नहीं भी पता होता तो आप 3 दिन का ही ब्याज लेते सर। उसके बाद क्या, उसके बाद अगस्त का रेट एक जैसा ही है, उसके बाद ये तो बस इसकी वजह से इसमें टोटल में फ़र्क पड़ा। तो अगर मैं कहूँ कोई चेंजेस है, नहीं। क्वेश्चन में कोई चेंज है, नहीं, पर एक्चुअल में चेंजेस तो है। और चेंजेस क्या है? चेंजेस ये है कि साहब ऑटोमेटिक कैंसिलेशन के लिए जो डेट टाइम है वो तीन, तीन दिन का टाइम है। 3 दिन में ऑटोमेटिक कैंसिल कर सकती है बैंक। 3 दिन के बाद, और अल्टीमेटली तीसरे दिन तो करेगी करेगी, 3 दिन के बाद तो फिर आपके आने का मतलब नहीं, तीसरे दिन कैंसिल हो चुका होगा। पर मैं आपसे बस इतनी बोल रहा हूँ, एग्जाम पास में ज़्यादा टेंशन मत लो, ऐसा लगेगा कि यार पता नहीं क्या चेंजेस हो गया, बहुत बड़ा चेंज, कुछ चेंज नहीं हुआ। और मैंने पहले भी बताया, अगर आपको नहीं भी पता होता तो सेम आंसर आप लेकर आ जाते।
हालाँकि आंसर करवाना हमारा काम नहीं, हमारा काम है कि आपको सही सही और क्वेश्चन भी इस तरह से फ्रेम नहीं किया अभी तक आईसीएआई ने कि बहुत बेहतरीन क्वेश्चन बनाया जाए रूल सिक्स पर, ऐसा कुछ बनाया नहीं अभी तक। देखते हैं, बाकी इस क्वेश्चन में चेंजेस था वो मैंने आपको बता दिया, बस 10 जून और 13 जून दिया है, यहाँ 10 जून और 20 जून डेट दिया था। Thank you so much, bye bye.